सावीत्री जी बात बताईए कि अभी आप RSS की विचाधारों से निकल कर आएं तो अभी कैसे महसूस कर रहे हैं कि अभी जो आप अपने समाज में वापस लोटका हैं जबकि आप पहले भी बहुजन समाज के लिए बहुत सारे कारे करते रहें लेकिन RSS के अंडर प्रेशर मे वर्क आउट करते थे लेकिन अभी RSS के विचाधारों से निकलने के बाद कैसे महसूस कर रहे हैं आप तेकि मैं कर भी बहुजन समाज की थी आज भी बहुजन समाज की हूँ आगे भी मैं बहुजन समाज की ही रहूंगी अगर सम्विधान ना होता तो हमें सामान सिट पर टिकट ना मिलता हम आरच्छड के तहट और सम्विधान के तहट जीत करके आए हैं हमारे लिए सांसत बिधायक परना उतना महतपूर नहीं है जितना महतपूर हमारे लिए भारत के सम्विधान और आरच्छड है भारत के स शंविधान और आरच्षर सुरच्छ उती तरहा तो हमको सांसत बनने से कोई रोक नहीं सकता अगर वह शंविधान को खतम करना चाते हैं आरच्षर को खतम करना चाते हैं वह कौन लोग है वह वही लोग है जो आज इस देश के तीन प्रतिशत लोग हमारे देश के रहने वाले नहीं है जिसका जीता जाकता हुआ प्रमाट पंडी जवाहलाल नहरू जो इस देश की प्रधान मंतरी थे उन्होंने कहा था कि आरबी देशी हैं ये बाहर से आकर के हमारे देश के बहुजन समाज की लोगो गुलाम बना करके रखा है और आज वही लोग भारत की शमविदान और आरच्छड का बिरोध कर रहे हैं आज भारत का शमविदान का बिरोध करने वाले लोग अगर उनका पापलेशन सबसे कम है और इस देश में ओट देने वाला समाज जो दलित है पिछड़ा है आदिवासी है अलसंक्यक है ये सबसे ज़्यादा लेने का काम करता है लेकिन बीजेपी के लोग जब इनके वोट की बात आती है तो ये दलितों का नाम लेते हैं पछड़ों का नाम लेते हैं गरीबों का नाम लेते हैं तीन तलाक का नाम लेते हैं और वोट लेने के बाद जब उस कुरसी पे बैठते हैं तो सबसे ज़्या अगर नुक्षान किसी का हुआ है आज 55 साल में तो आज ये दलित और पिछड़ा आदिवासी अलप संखिक समाज की लोगों का नुक्षान हुआ है इसलिए बीजेपी के लोग और आरेसेस के लोग ये दोनों दलितों को पिछड़ों को आदिवासी को और मुस्लिम समाज के ये भैभीत करते हैं आपको सुना आपने देखा होगा कि कभी हमारे दलित समाज के बेक्ति का मोच ख़ड़ लिया जाता है कही हमारे दलित समाज के लोगों को जूते में पिसाब पिलाए जा रहा है कही हमारा अंसूची जाती का बेक्ति जूल अगर वो घोड़ी पर सवा समाज के लोग जब भी अपने समाज के हाग कि साधिकार सम्मान सुरुचा की बात करते हैं तो उनको उनके खिलाब मुकदमे लिखे जाते हैं उनके खिलाब राशुका लगाया जाता है उनको भैभीत किया जाता है डरवाया जाता है ये दलितोर पिशड़ों के शाहत करते है और दूसरे तरफ अलब संकिक समाज की लोगों को भी बहभीत करते हैं अभी बुलन सहर में जो घटना हुई उस घटना का अंजाम देने का काम किशने किया और सभी टीवी रेडियो कमार्दिम से आपको सुनने को देखने को मिलता है ये जो भी देश में संपरदाइक दंगे होते हैं जो भी हिंदू मुश्लिम की बात होती है कभी भारत पाकिस्तान की बात होती है कभी मंदिर और मस्जित की बात होती है ये कौन लोग है ये वही तीन प्रतिस्ट लोग है जो हमारे दलित और पिछड़ादिवासी समाज की लोगों मुश्लिम समाज की लोगों को आ पूरी तरीकिसे अंदोलन छेड़ दिया है और मैं आपके शैलल के मादम से कहना चाहती हूँ कि मैंने भारती जनता पार्टी से मैंने त्याक पत्र दे दिया है इसलिए कि भारती जनता पार्टी में अनसूची जात जन जात पिछडी जात आदिवासी समाज के लोगों का सम् अगर कभी जब चुनाव आता है तो यहीं बीजेपी के लोग कहते हैं हमारी सरकार दलितों की होगी पिछडों की होगी गरीबों की होगी लेकिन जब सरकार बन जाती है तो यह सरकार पूझी पतियों की हो जाती है बड़े लोग बड़े होते जा रहे हैं और गरीब हमारा भुकमरी के कागार पर है आज दलित और पिछड़ा अदिवासी समाज जुगी जोपरी डाल कर नदी की किनारे रोट की किनारे रेलवे लाइन की किनारे तालाप की किनारे अपनी जुगी जोपरी डाल कर पतल बेज करके प्लास्टिक बेज करके मजदूरी करके दूसरे की ग अबादी वाले समाज के गाउं में कोई विकास है ये केवल जुमले से काम नहीं चलेगा अब हमारा समाज अपने हक की साधिकार सम्मान सुरुच्छा की मांग कर रहा है इसलिए मैं मांग करतना चाहती हूं कि भारत की शम्विधान को लागू करने के लिए इस देश की आज तुम्हारा नहीं चलेगा नहीं चलेगा अब देश में वही राज करेगा जो बहुजन की बात करेगा